नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका देन्यूज लॉंचर के इस यूट्यूब मंच पर दोस्तों गठबंदन के अंदर गठबंदन और उस गठबंदन का चुनाओं पर प्रभाव दोनों दो चीजे हैं एक गठबंदन बाहर से दिखता है जैसे एंडिये गठबंदन या अलायंस में कोई बड़ा की सीटों से समयोजित करता है मकसद सिर्פ एक होता है कि उस चोटे दल के पास जो सीटें होती है उस सीटों को और जो वोट होते हैं पूरे राज में उसका अधिक्न फायदा अपने पक्श में लिया जा सकते राजनिति में उसमें कोई बुराई भी नहीं है हर राजनितिक दल्य ही काम करता है नरण मोदी चाहे जितना भी कहें ये एक अकेला सब पर भारी लेकिन इस एक अकेले को चंदरबाबू नाइडू की भी जहुरत पड़ती है तो चिराज पासवान की भी जहुरत पड़ती है नितीज कुमार की जहुरत पड़ती है तो एकनाज सिंदे और अजीत पमार की जहुरत पड़ती है संजय, निसाथ, जैन, चौधरी और उमपरकास राजवर के भी जहुरत पढ़ती है क्योंकि इन सब के पास अपनी अपनी जमात का एक ठीक ठाक वोट है नितीस कुमार के पास जमात से जाना बड़ा वोट है लेकिन बाकियों के पास अपनी अपनी जमात में एक ठीक ठाक छोटा या बड़ा लेकिन वोटों का चंक है यही काम अब इंडिया गटबंदन ने भी बहुती सावधानी के साथ बहुती जाजनितिक चतुराई दिखाते हुए सुरू किया है सुरुवाती दौर पर इस तरह के अलाइंस में जगह नहीं दी गई लेकिन बाद में अलग-अलग राज्यों में छेत्री अस्तर पर कुछ ऐसे दलों का समायोजन किया जाने लगा जिनके पास छोटा ही सही लेकिन निर्णायक भूमिका निभा सकने वाला एक वोट बैंक है आज चर्चा बिहार की और बिहार में जब इंडिया गठ बंदन अपने ओरिजिनल स्वरूप में सामने आया तकरीबन हफते बर पहले तो उसमें राश्टी जनतादल को 26 सीट बि 40 सीटों का बटवारा हो गया जब ले लिया उसके बाद राश्टी जनतादल ने एक नए राजनितिक दल को अपने कोटे की सीटों के मार्ध्यम से जोड़ा और उस राजनितिक दल का नाम है विकास्तिल इंसान पार्टी संझेप में कहें तो वियाईपी पार्टी सन अफ म लाह ये जो शब्द बिहार में चलता है मुकेस राजनि के लिए स्वाभावी किन उससे को और उस तबके का Electoral Politics में इतना importance है, इतना महत्त है कि कई नजदी की मुकाबले वाली सीटे एक तरफ से दूसरी तरफ जा सकती है। मुके सहनी आये, राजद ने अपने कोटे की तीन सीटे दी, गुपाल गंसुरक्षित, पूर्वी चंपारन यानी मोतिहारी और जंजारपूर। और इन तीनों सीटों को देने के बाद जो खलबली बिहार में इंडिया गठ बंदन के अंदर मची हुई है, उन्हें लग नही पूर्वी उत्तर प्रदेश में कई जिले भारती जनता पार्टी के साफ कर दिये, भारती जनता पार्टी को बड़ा नुकसान पुर्वांचल के उस इलाके में हुआ, क्योंकि वोट ट्रांसपर कराने में उन प्रकास राजबर अकलियस यादों सफल हो गय थे, आज की ता सहारा है, जितने बड़े सन अप मला यानि मुकेस सहनी के मला समाज की वोटों का सहारा है, इन वोटों के सहारे एक ऐसा एलेक्टोरल कंपोजीशन, एक ऐसा चुनावी सहयोजन बनता दिखाई दे रहा है, जिसमें तेजस्वी यादों के बतौर उप मुख्यमंत्री कारेक बिखाल में, जो नौक्रिया दी गई, भाई से 3 लाख नौकरिया दी गई, वो मुद्दा परमुक्ता से है, तेजस्वी यादों उसको लेकर घूम भी रहे है, माई समिकरन यानि मुसलिम यादों समिकरन की पार्टी को, अब माई बाप समिकरन भी कर रहे हैं, जिसमें आधार वोट ही 35-36 पीस अदिका हो जाए तो विपक्षी राजजितिक दलों को विपक्षी गठवंधन को चिंतित होना स्वाभाविक है कई सीटे गड़बडा सकती है अब कई लोग यह कहेंगे कि मुकेश सहनी पिछली बार भी तो इंडिया गठवंधन के पुराने अवता 2020 के विदान सवा चुनाओं के बाद और उसके बाद 2021 के बोचहां उप चुनाओं के नतीजे के बाद सामने आए उस उप चुनाओं के नतीजे ने मुकेश सहनी को निसादों का सरोमान ने नेता बना दिया एक ऐसा नेता जिसने बिहार में एक सुरक्षित सीट भारती जंत पार्टी के खाते में नहीं जाने दी और वो हालात जब पैदा हुए तो उस हालात में मुकेस सहनी की राजनितिक ताकत एक ऐसी जमात के साथ जाकर जुड़ी जो सत्ता में एक वोट बैंक के तौर पर पिछले सत्तर सालों से क्या कॉंग्रेस क्या भाजपा क्या जंतादल क् कम्निस्ट पार्टियां सबने अपने अपने तरीके से इस्तेमाल की लेकिन नेत्रित उभर ने नहीं दिया गया नेत्रित उभरा और मुकेस सहनी के नेत्रित में उबढ़ा आज बिहार के लगबग तीन फिसदी मलाहों को लग रहा है कि उनका नेता मुख्यमंत्रियां मिल करवा लिया मुकेश सहनी नील बटा सननाटा हो गए तो उस परिस्तिती में भारती जनता पार्टी ने मुकेश सहनी को धोखा दिया ये बात बियार के मला समाज के लोगों के बीच अब जाहिर है कि दिखाई देने लगी है चोग चोराहों और नुकड़ों पर इसकी चर् हो गया है कल जमुई में थे उसी जमुई में इन दोनों की साजा रह ली हुई जिस जमुई में प्रधान मंती नरंद मोदी आये तो जरूर लेकिन परिवार वाद पर उनकी जुबान नहीं खुली राम बिलास पासवान के दामाद और चिराट पासवान के जीजा उनके समर से परिवार वाद पर हमला सुनने के लिए तरस गया कि आखिर अब तो मोदी परिवार वाद पर बोलेंगे लेकिन बोलते कैसे 35 पीसदी का अगोसी तारक्षण जो बिहार में परिवार वाद को चुनावी आरक्षण जो दे रखा है चालिस में 14 सीटे एंडिये गटबंदन ने परिवार वादियों को दे रखी है फिर विपक्ष का परिवार वाद परिवार वाद और भाजपा का परिवार वाद सराचार वाद जनता इस चीज़ को समझती है और जब जनता इस चीज़ को समझती है तो मुकेस सहनी के वोट नहीं कर सकता कि नितीस कुमार इतने बड़े नेता बने तो बतौर रेल मंत्री बतौर मुख्य मंत्री उनके कारेकाल ले उनके संगर्सों की भी भूमिका थी लेकिन के कारेकाल की भूमिका ज्यादा बड़ी है तेजस्मी आदव अपनी विरादी के इतने बड़े नेता बने तो उनके पीछे उनकी विरासत है चिराट पास्वान इतने बड़े नेता बने तो उनके पीछे उनकी विरासत है लेकिन मुकेस चाहनी के पीछे कोई विरासत नहीं थी मुकेस चाहनी अपने बूते नेता बने और जो अपने भूते संघर्स से तब कर नेता बन कर सामने आया तीन सीटे उसे भले ही दी गई हो लेकिन मलाह समाज एक ऐसा समाज है बार सुखाज से ग्रस्त इलाके में फ्लड एफेक्टेड स्टेट में मलाह समाज एक ऐसा समाज है कोई ऐसा लोग समाज स्टीट बिहार में आपको नहीं मिलेगा जिसमें 50,000 से कम मलाह वोटर हो और पोलिंग काफी हाई होती है मलाहों में 80-50 फिसदी तक पोलिंग मलाह समाज में होती है तो उस मलाह समाज की वोटिंग को ले करके इंडी गठ बंदन नरण्यमोदी का इंडी गठ बंदन जिसे लोग इंडी ये गठ बंदन करते है उस में चिंता स्वभावीक है चिंता इस रूप में भी स्वभाविक हैドンouxी भारति जन्ता पार्टी दोनितिज कुमार के भरोसे है चिरात पासवान के भरोसे है जाती जंग प्राव दिख रहा है समराड चौधरी को आगे करके जिस कुस्वाहा पॉलिटिक्स को खेलने की कोशिज की गई लालू यादों के मास्टर श्ट्रोक ने कई सारी सीटों पर कुस्वाहा कैंडिट उतारना और इस चीज को ध्यान में रखकर कुस्वाहा कैंडिट उतारना जह पकार से जमुई में जनसहलाब उम्रा है वही जमुई का जनसहलाब अगर किसन गंजपूर्णिया सुपॉल आरा बकसर छप्रा से होते हुए बेतिया वालमी की नगर तक पहुँच गया यानि बिहार के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुँच गया तो यकीन मानिए दिक्क दिक्कते रविसंकर प्रसाथ को भी होगी तो दिक्कते राधा मोहन सिंग को भी होगी दिक्कत देवेश चंद ठाकुर को भी होगी तो दिक्कत लवली आनंद को भी होगी और दिक्कत यू कहें कि नरंद्र मोदी और अमित साह को सबसे ज्यादा होगी को सकता है नितीज कि कम से कम उन्हें राहत मिलेगी कि बिहार में उनकी पार्टी में तोड़ फोड़ करने वाला सत्ता से बाहर हो गया लेकिन मुकेश सहनी के वोटों ने नितीश कुमार के अती पिछड़ा जनाधार में भी सेंद लगाई अती पिछड़ी जमात खासकर बहु संख्यक अती पि इतना बड़ा डेंट यदी NDA को नितीश कुमार चिराग पासवान और नरेंद्र मोधी के गठबंधन को मुकेश सहनी और तेजस्वी आदों मिल कर दे रहे हैं कॉंग्रेस और लेफ्ट इन दोनों के साथ खड़े हैं तो 40 सीटों में से कितने सीटों के नतीजे कर meeがए हो सकता है इसलिए नहीं हो सकता को कि अब तक किसी ने निशात समाज के वोटों को एक वोट बैंक के तौर पर देखने की कोशिस नहीं किये lijकिन अब मोगेश सहनी ने दिखा दिया है कि ये बड़ा वोट भैंक का इसकी अंदेखि नहीं किजा सकती आज के लिए इत